नमस्कार, जय हिंद। Dear friends, 90 days free spoken English course में आपका स्वागत है। आज है डे 39 और हम सीखेंगे पास्ट Continuous Tense, साथ में बहुत सारे Phrasal Verbs, उनके प्रैक्टिकल यूजेज Spoken English में, ये मैं आपको बताऊंगा आखिरी में, और जो कुछ भी मैं आपको सिखाऊंगा उसके प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स भी बताऊंगा।
घर बैठे बिना कोचिंग, फ्री ऑफ कॉस्ट, मात्र 90 दिनों में अंग्रेजी बोलना सीखे, स्मार्ट एंड कॉन्फिडेंट बने। With activity based on L S R W technique. Step by step अंग्रेजी सीखने के लिए कृपया हमारे YouTube channel my career doctor के playlist 90 days free spoken English course अवश्य विजिट करें। स्टडी मटेरियल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। ऑनलाइन या ऑफलाइन पेड कोर्स के लिए दिए गए नंबर या एड्रेस पर कांटेक्ट करें।
जैसे कि आपसे बताया जाता है कि आपके पास एक स्पीकिंग इंग्लिश पार्टनर जरूर होना चाहिए, प्रैक्टिस पार्टनर जिसके साथ आप प्रैक्टिस करें। हमारे Telegram channel my career doctor को अवश्य ज्वाइन कर ले। वहां सैटरडे संडे को हम आपको फ्री में क्लास देते हैं। हम आपको सबसे पहले एक प्रोवर्ब सिखाते हैं, साथ साथ आप एक प्रोवर्ब सीखिए। शुरुआत के 30 दिन तक के वीडियोस में आपको एक टंग ट्विस्टर भी सिखाया है, जिसकी मदद से आपकी जबान अच्छे से ट्विस्ट होगी, आपको मदद मिलेगी, स्पीकिंग इंग्लिश प्रैक्टिस होगी ताकि आप बेहतर बोल सकें। आज का जो प्रोवर्ब है वो है too much courtesy too much craft. बहुत अधिक मधुर वाणी दगाबाज की निशानी। Too much courtesy too much craft, बहुत अधिक मधुर वाणी दगाबाज की निशानी, यानी जो बहुत मीठा बोलता है वो कहीं ना कहीं, अ, दगाबाज, मतलब कुछ तो उल्टा सीधा हो ही सकता है आपके साथ कि जिसको आप जानते नहीं वो आपके साथ बहुत पोलाइटली पेश आ रहा है, वो भी फर्स्ट मीटिंग से। तो I think something is fishy there. तो too much courtesy too much craft ये है। टंग ट्विस्टर हम आपको इसीलिए करवाते हैं ताकि आपकी टंग ट्विस्ट हो अच्छे से। देखिए पास्ट Continuous Tense का क्या मतलब होता है, पहले हम ये जान लेते हैं बाबू। पास्ट Continuous Tense का मतलब होता है past continuous, C O N T I N U O U S. Past continuous का मतलब होता है action was continue in past. Action was, पहले मैं एक ऑन एन एवरेज आइडिया बता देता हूं ताकि आपके doubts present continuous, past continuous and past indefinite में क्लियर हो जाए। Action was continue in the past, यानी पास्ट में कोई भी क्रिया क्या हो जो जारी हो। जारी का क्या मतलब होता है मैं अभी बता देता हूं आपको। और ये है आपका present continuous, P R E S E N T, present, present continuous. Action is continue in the present at the moment of speaking. तो action is continue at the moment of Action is continue at the moment of speaking. Action was continue in the past. जब क्रिया जिस वक्त हो रही हो उसी वक्त, जिस वक्त हम बोल रहे हैं उसी वक्त हो रही हो, तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। जैसे कि I am teaching you, मैं आपको पढ़ा रहा हूं। I am teaching you, मैं आपको पढ़ा रहा हूं। I am teaching you, इसी वक्त पढ़ा रहा हूं, एट द मोमेंट। देखिए प्रेजेंट इनडेफिनिट और कॉन्टिन्यूअस में क्या अंतर होता है? तो प्रेजेंट इनडेफिनिट का मतलब आई टीच यू, मैं इस वक्त पढ़ाता हूं, या तो इस वक्त या पर डे पढ़ाता हूं as a routine, but I am teaching you, this is temporary action. तो पास्ट में ये क्या हो गया? Temporary action. Present indefinite एक परमानेंट एक्शन होता है। I teach you, it has two senses, two senses. या तो मैं इस वक्त आपको पढ़ाता हूं या अक्सर मैं आपको पढ़ाता हूं, that is present indefinite tense. I teach you, it has two senses. लेकिन I am teaching you, it has one sense only कि इस वक्त मैं आपको पढ़ा रहा हूं। और पास्ट कॉन्टिन्यूअस का मतलब I was teaching you, मैं आपको पढ़ा रहा था, मैं आपको पढ़ा रहा था, ये पास्ट की क्रिया हो गई। सेम है दोनों, प्रेजेंट में इज एम आर, पास्ट में वाज वर आप यूज करते हैं। पढ़ा रहा हूं तो I am teaching, पढ़ा रहा था I was teaching. ये दोनों टेम्परेरी एक्शन है, यानी कुछ देर के बाद ये क्रिया खत्म हो जाएगी, लेकिन आई टीच यू ये एक परमानेंट एक्शन है। Is that okay? तो अब हम आगे चलते हैं और आपको मैं बताने की कोशिश करता हूं। इसे ना बोल बोल के आप प्रैक्टिस करिए, एक्टिव रिकॉल के जरिए। हम आपसे अक्सर कहते हैं कि आप ना सेंटेंसेस को बोल बोल कर प्रैक्टिस करने की कोशिश कीजिए, सेंटेंसेस को बोल बोल कर प्रैक्टिस करने की कोशिश कीजिए, उससे ना आपकी स्पीकिंग एबिलिटी इंप्रूव होगी। यदि आप बोलकर प्रैक्टिस करेंगे तो आप ज्यादा अच्छा फील करेंगे, आपकी स्पीकिंग एबिलिटी इंप्रूव होगी और कहीं ना कहीं आपको बेनिफिट देगा। आंख मूंद कर बनाते नहीं रहना, सीधा लिख कर बोलकर भी प्रैक्टिस करना है। तो पास्ट Continuous Tense का मतलब होता है it describes ongoing action in the past, यानी पास्ट में क्रिया जारी थी, that is called ongoing action in the past. Hindi में आप देख सकते हैं रहा था, रहे थे, रही थी। अब फॉर्मूला जान लेते हैं। अगर स्ट्रक्चर की बात करें तो formula subject was were, negative है तो not, we four मतलब I N G वाला, इसको हम V one plus I N G बोलते हैं, प्लस एक बहुत अहम चीज, अ, कि वाज हम किसके साथ यूज करें और वर किसके साथ यूज करें। तो प्रेजेंट में आपने जिसके साथ इज और एम यूज किया है ना बाबू, तो पास्ट में उसके बदले में वाज, और प्रेजेंट में जहां आपने आर यूज किया है पास्ट में वर। याद रखिएगा यहां भी आर ई, वर में भी आर ई, इसमें इज है तो इसमें एस है, एस एस एम बस इसमें ऐड कर दीजिए आप। तो कहने का मतलब third person singular, he she it या कोई एक नेम हो तो उसके साथ आप क्या यूज करेंगे, इज। और जैसे जैक तो इज, पास्ट में वाज, जैक एंड जूली तो पास्ट प्रेजेंट में आर और पास्ट में वर। जैसे यू के साथ पास्ट में वर, वी के साथ वर, दे के साथ वर, जैक है तो जैक इज, पास्ट में जैक है तो जैक वाज, इस चीज को आप जरूर ध्यान रखेंगे। ऑब्जेक्ट जैसे लड़के दौड़ नहीं रहे थे या लड़के दौड़ रहे थे, तो यहाँ पर हम द बॉयज इसीलिए बोलेंगे बाबू क्योंकि हमको मालूम है कौन से लड़के। तो जब मालूम हो कि पर्टिकुलर सेंस में हम द का यूज करते हैं, वैसे नहीं करते हैं। लड़के दौड़ रहे होते हैं तो अगर आपको नहीं मालूम है तो boys are running that time, और लड़के दौड़ रहे हैं it means you know the boys are running. एक लड़का आपका इंतजार कर रहा है, अगर नहीं मालूम है तो a boy is waiting for you, और अगर मालूम है एक आ, आ, लड़का इंतजार कर रहा है तो the boy is waiting for you. कहने का मतलब डेफिनेट यानी निश्चित चीजों के पहले हम द, वैसे द के बहुत सारे यूजेस हैं, आर्टिकल्स मैंने पढ़ाया हुआ है, उन्हें आप एक बार जरूर देख लें। अब लड़के ने दौड़ लगा ली, boys ran, the boys ran, दौड़ लगा ली, past indefinite tense, the boys ran, run का पास्ट क्या होता है रैन, लड़के दौड़ते हैं तो द बॉयज रन, लड़कों ने दौड़ लगा ली, द बॉयज रैन, और रहे थे, दौड़ रहे थे तो द बॉयज वर रनिंग, और नहीं तो नॉट रनिंग, और वर नॉट को हम वरंट भी बोलते हैं। कॉन्ट्रैक्शंस मैंने आपको सिखा दी है, द बॉयज वरंट रनिंग। राज अपने भाई को पीट रहा था, राज अपने, Raj was beating his brother, यहां फुल स्टॉप होगा बाबू, सॉरी, राज द राज नहीं बोलेंगे, Raj was beating his brother, Raj मेरे भाई को पीट रहा था, Raj was beating my brother, Raj अपने भाई को पीट रहा था, Raj was beating his brother. अपने भाई को ओन ब्रदर नहीं बोलेंगे, हिज ब्रदर। गाय चर रही थी, the cow was grazing, the cow was grazing, graze का मतलब होता है चरना। जीतू प्रतीक्षा कर रहा था, जीतू वाज वेटिंग, नेगेटिव है तो जीतू वाजंट या जीतू वाज नॉट। आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, जीतू वाजंट वेटिंग या was not, W A I, चूंकि वाज नॉट को आप वाजंट बोलते हैं। राइट, वह गाना नहीं गा रही थी, she was not singing a song और she was singing a song affirmative. देखिए अब ये सेंटेंसेस ना आप बोल बोल कर जरूर प्रैक्टिस कीजिएगा। वह भीख मांग रहा था, ही वाज बेगिंग। मैं तुम्हारा इंतजार कर रही थी, I was waiting for you. वे अपना पाठ याद कर रहे थे, he was learning his lesson. मेरी पत्नी पत्र लिख रही थी, my wife was writing a letter. मछुआरे नदी में मछली पकड़ रहे थे, मछुआरे तो मालूम है द फिशर मैन, एक है तो द फिशर मैन, और एक से अगर ज्यादा आपको लगता है, है तो द फिशर मैन, द मालूम है मछुआरे तो the fisher, F I S H E R, fisher man, were, अब मैन हो गया तो क्या हो जाएगा, were catching, catching fish, were catching, catch means पकड़ना, या the, the fisherman were fishing, मछली पकड़ना को हम फिशिंग भी बोलते हैं, fishing, let's go for fishing.
The the fisherman were catching fish. और इस तरीके से आप बोल बोल कर क्या करेंगे सेंटेंसेस। देखिए इंटेरोगेटिव सेंटेंस में आप जानते हैं कि सवाल दो तरीके से पूछा जाता है। ये है how to ask question, I N T E R R O G A T I V. Interrogative में हम सवाल दो तरीके से पूछते हैं। एक जिसका आंसर या तो सॉरी जिसका आंसर या तो यस या नो में होता है, और जहां हम किसका इस्तेमाल करते हैं, डब्ल्यू एच फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं। एक जिसका आंसर यस या नो में होता है, और दूसरा जिसमें हम क्या इस्तेमाल करते हैं, हम डब्ल्यू एच फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं, राइट right. तो ये जो इंटेरोगेटिव सेंटेंस होता है, जैसे कि क्या आप हंस रहे थे, क्या आप हंस रहे थे, और अगला है आप क्यों हंस रहे थे, आप क्यों हंस हंस रहे थे, आप क्यों हंस रहे थे, क्या आप हंस रहे थे। तो इसकी इंग्लिश क्या होती है, क्या आप, देखिए आप सब्जेक्ट है और क्या मीन्स what होता है, ये एक डब्ल्यू एच फॉर्म के है मेंबर, लेकिन जब क्या सब्जेक्ट से पहले आ जाए तो व्हाट नहीं हम यूज करेंगे, तब वर्ब को पहले ले आते हैं। तो were U L A U G H I N G, और आप क्यों हंस रहे थे, तो ये है डब्ल्यू एच फॉर्म, वाई पहले आ जाएगा। अभी मैं फॉर्मूला के साथ आपको बताता हूं, पहले स्ट्रक्चर जान लीजिए, वाई वर यू लाफिंग। तो अगर क्या आप हंस रहे थे, यस तो यस, नहीं तो नो, और आप क्यों हंस रहे थे, तो जहां रीजन पूछा जाता है, यहां सिर्फ जवाब दीजिए यस और नो में। क्या आप हंस रहे थे, क्या आप खा रहे थे, क्या आप जा रहे थे, मैं सो रहा था, मैं नहीं सो रहा था, क्या आप सो रहे थे, क्या आप नहीं सो रहे, भाई आप क्यों सो रहे थे, वाई वर यू स्लीपिंग। आप सो गए तो यू स्लेप्ट, आप नहीं सोए तो you did, you did not sleep. क्या आप सो गए, डिड यू स्लीप. बोल के जब आप प्रैक्टिस करेंगे ना बाबू, तो आपकी ये this is called active recall, इससे आपकी स्पीकिंग इंग्लिश मसल की अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे, इंटेरोगेटिव सेंटेंस, जब आप यस और नो वाला है, जहां क्या सब्जेक्ट के पहले आ जाए। फार्मूला वाज या वर प्लस सब्जेक्ट, नेगेटिव है तो नॉट, वी फोर और वी फोर का मतलब V one plus I N G. अब देखिए क्या मैं जा रहा था, तो वाज आई गोइंग. क्या जीतू पढ़ रहा था, तो वाज जीतू रीडिंग, स्टडिंग भी बोल सकते हैं। रीडिंग का मतलब नॉर्मली किसी चीज को पढ़ना, स्टडी का मतलब उसमें डीप में आ जाता है चीजें। अगर आप रिसर्च भी कर रहे हैं किसी चीज पे तो I am studying on cancer, doing this that blah blah and all. क्या बच्चे सो रहे थे, तो वर द चिल्ड्रन स्लीपिंग. क्या बच्चे सो रहे थे, तो वर द चिल्ड्रन स्लीपिंग. क्या बच्चे सो रहे थे, तो वर द चिल्ड्रन स्लीपिंग. क्या मैं नहीं पढ़ रहा था, वाज आई नॉट reading, was I not reading. क्या लड़के हो हल्ला नहीं कर रहे थे? तो वर द बॉयज, लड़के मालूम है तभी तो हमने बोला लड़के, since not making a noise और weren't the boys making a noise. तो ये तो आपका इंटेरोगेटिव हो गया। अब सेंटेंसेस बना लीजिए, क्या बच्चे हो हल्ला कर रहे थे? तो were the children making noise. अब इसको हम ऐसे बनाते हैं, बच्चे हो हल्ला कर रहे थे, children, the children were making noise. Negative, the children were not making noise. Were the children making noise? Were the children not making noise? Why were the children making noise? Why were the children not making noise? इस तरीके से आप सेंटेंसेस बनाएंगे। वह मेरा इंतजार कर रहा था, he was waiting for me. Negative, he was not waiting for me. Was he waiting for me? Was he not waiting for me. इस तरीके से आप क्या करेंगे सेंटेंसेस बनाने की। डब्ल्यू एच फॉर्म इंटेरोगेटिव है तो पहले डब्ल्यू एच फॉर्म, फिर was were, subject, negative not, V four. जैसे जीतू कहाँ, देखिए जीतू जा रहा था, जीतू वाज गोइंग। जीतू नहीं जा रहा था, जीतू वाज नॉट गोइंग। क्या जीतू जा रहा था? तो वाज जीतू गोइंग। क्या जीतू नहीं जा रहा था? Was Jeetu not going. Jeetu कहाँ जा रहा था? वेयर वाज, पहले डब्ल्यू एच फॉर्म फिर वाज वर में वाज आएगा। जीतू कहाँ जा रहा था? तो पहले वेयर, फिर वाज वर में आप क्या यूज करेंगे? वेयर, फिर वाज वर में आप क्या यूज करेंगे? Was. Where was Jeetu going. तुम कब पढ़ रहे थे? तो व्हेन वर यू रीडिंग। वह क्यों हंस रही थी? वाई वाज ही शी लाफिंग। हंस रहा था तो वाई वाज ही। वे लोग क्यों रो रहे थे? वाई वर दे वीपिंग। वह कैसे परीक्षा की तैयारी कर रही थी? How was she preparing for the examination. How was she preparing for the examination. How was she preparing for the examination. अब ये सेंटेंसेज आप बोल बोल कर प्रैक्टिस कर लेंगे। अभी मैं आपको क्या बता देता हूं कि ये जो Phrasal Verbs हैं इनके यूज कैसे करने हैं। मैं आपको सेंटेंसेज समझा दूंगा, आपने इसको बोल बोल कर प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। ऐसा करने से क्या होगा ना, आपकी स्पीकिंग इंग्लिश मसल स्ट्रांग होगी। देखिए बेयर द इंसल्ट का मतलब होता है अपमान सहना। जैसे अब और मैं अपमान नहीं सह सकता, now I can't bear my insult further. Now I can't bear, bear लोग इसको बोलते bear, bear the insult, I can not bear my insult. मैं अपना अपमान नहीं बर्दाश्त कर सकता। uh, वह मुझे अपमान करता है, he insults me but I never insult him. इस तरीके से बोल बोल कर प्रैक्टिस कीजिएगा। I can't bear the insult here, अब मैं यहां अपमान नहीं सह सकता। इंसल्ट अदर्स, One should not insult others, इंसान को दूसरे की, uh, दूसरे को अपमान नहीं करना चाहिए। तो या तो ये बोलिए people should not insult others या one should not insult others. Are you insulting me, क्या आप मेरा अपमान कर रहे हैं? बोल बोल कर प्रैक्टिस करना बाबू। Are you insulting, pull the leg, पैर खींचना। आई जैसे एक होता है लेग पुलिंग, क्या होता है? पैर खिंचातानी, यानी दूसरे की चुगली करना, बुराई करना। I don't believe, लिखते रहिएगा, लिख लीजिएगा। I don't believe in leg pulling, I don't believe, इसको बोल बोल कर देखिए। डायरेक्ट अगर आप पास्ट कॉन्टिन्यूअस पढ़ेंगे तो नहीं समझ में आएगा, लेकिन जो चीजें मैंने आपको एज ए बेस में समझाया है, अगर उसको कॉन्टेक्स्ट में रखते हुए इसको पढ़ेंगे तो आपको ना चीजें बेहतर समझ में आएँगी। Right, I don't believe in leg pulling, I don't believe in leg pulling, या why do you pull my leg, तुम मेरा पैर क्यों खींचते हो? एक तो पैर खींचने वाला और दूसरा मेरी बुराई करना, मेरे बारे में यू नो क्रिटिसाइज करना। Find fault with others, I never find faults with others, मैं दूसरों में कभी भी दोष नहीं ढूंढता हूं। He is finding faults with me, he is finding faults with me. Spoken English में generally I use this in, he is finding faults in me, वह मुझ में दोष ढूंढ रहा है। Come late, you always come late, she is coming late, he is coming late, he was coming late, इस तरीके से बोलकर प्रैक्टिस करें। Get late to office, office के लिए लेट हो जाना। Why do you always get late to the office, are you getting late to the office, क्या तुम ऑफिस के लिए देर हो रहे हो? Fill up the examination form, excuse me sir, please give me the examination form, I have to fill up it, मुझे इसको फिल अप करना है। Let suppose आप एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर रहे हैं, मैं आपसे पूछा क्या कर रहे हैं आप, आप बोलेंगे I am filling up the examination. इसको तो आप फिलिंग कर सकते हैं ना बाबू, इतना जानने के बाद। I am filling up the examination form, तो drop the idea, now I have dropped the idea, अब मैंने विचार छोड़ दिया है। Now I have dropped the idea, now I have dropped the idea, अब मैंने विचार छोड़ दिया है। Now I have dropped the idea. Make up mind, please make up your mind, मन बना लो बाबू। अगर इंग्लिश सीखना है, जिंदगी में कुछ अच्छा करना है, बहुत बड़ी कामयाबी हासिल करना है, तो first I recommend you make up your mind, make up your mind. मन क्या कर लो, बना लो। Make up your mind, first make up your mind, first make up your mind. आप क्या कर लीजिए, मन बना लीजिए। Make up your mind. Follow the instructions, निर्देशों का पालन करें। Are you following the instructions? Were you following the instructions? Were you not following the instructions? Why were you following the instructions? Why were you not following them? Get freshened up. हाथ मुंह धोकर तैयार हो जाना। Uh, I get up early in the morning, take 2 glasses warm water, just walk for some time, go to washroom and get freshened up. Are you getting freshened up? क्या तुम हाथ मुंह कर तैयार हो रहे? Are you getting freshened? Get को क्या बना दिया? Getting. Get a job. Finally, I got a job. Finally, I got a job. Look for a job. I'm looking for a job. Well, uh, 2 months ago, I was looking for a job and finally I got a job as well. Turn up the volume. आवाज बढ़ा दो. Can you please turn up the volume? Turn down the volume. आवाज कम करो. Can you please turn down the volume? Call a plumber या electrician, नलसाज. Uh, well, my, uh, my faucet got out of action. So can you please call a plumber? Plumber, plumber नहीं. Plumber का मतलब नलसाज को तुम बुला सकते हो या इलेक्ट्रीशियन को घर के काम हो तो। Lose the opportunity, chance, match या wait. I lost the opportunity, मैंने मौका गंवा दिए। I lost the chance, I lost, we lost the match, हम लोग मैच हार गए। I lost my 10 kgs of weight, मैंने अपने 10 केजी वजन घटा दिए। I lost my 10 kgs of weight. I lost my 10 kgs of weight. Lose the opportunity, lose the chance, match, wait. Post the letter, डाकघर में चिट्ठी छोड़ना। I have posted a letter, I have posted the letter, I have posted a letter, नहीं मालूम है तो make program, कार्यक्रम। Uh, let's make a program. Uh, we are, uh, planning to go to <laughs> Rajgir. I'm sorry, मैं ये अक्सर बच्चों को झूठ बोलता रहता हूँ <laughs> इसीलिए। Uh, right, Arya sir? <laughs> Okay. Change the program. Why did you change the program? आपने प्रोग्राम क्यों बदल दिया? Call off the party या put off the party. Party रद्द करना। Hey, please do not call off, off the party. Party रद्द मत कीजिए once you have made the program. Sanction the leave. छुट्टी मंजूर करना. छुट्टी मंजूर करना. Uh, now I got my leaves sanctioned. मुझे छुट्टियां मेरी मंजूर हो गई है। I got my leaves sanctioned. मेरी छुट्टियां, please sanction my leave, sir, boss. Keep in touch. संपर्क में रहिए, please keep in touch. Complete the formalities. औपचारिकताएं पूरी करना। Did you complete the formalities? Yes, yes. No, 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 no. I'm just completing it. मैं अभी इसको पूरा कर रहा हूँ। Miss the bus. I missed my bus. Miss का पास्ट क्या होता है? तो इसको ना बाबू बोल बोल कर प्रैक्टिस कीजिए तो ज्यादा catch the early morning train, uh, earn livelihood. Well, I teach people And with the help of teaching I earn my livelihood. मैं अपना आजीविका कमाता हूँ। Send S M S, kill time. Why are you killing time? तुम समय क्यों बर्बाद, किल मीन्स बर्बाद करना, मारना दोनों होता है। आइडल टाइम, बेकार का समय। चिल आउट, टेंशन मत लो, मजे करो, लेट्स चिल आउट। और क्या है ये? Pass time, well how do you pass your time. Electricity bill is due, last वाला है, यानी इलेक्ट्रिसिटी बिल जो है वो ड्यू है। मुझे उम्मीद है कि आप ऐसे ही इसको बोल बोल कर जो मैंने टेंस अब तक सिखाए हैं आप इसे प्रैक्टिस करेंगे, जो आपकी बहुत मदद करेगा। एंड I am sure आप इसको बोल बोल कर जरूर प्रैक्टिस करेंगे, so that they will help you a lot in speaking English, writing English, while understanding this and talking to people. Thank you very much for watching. I hope this is nice. Please write down there in the comment how was this video, should I continue this or not. Jai Hind, Jai Bharat.